नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG academy A to Z में। जी दोस्तों, बात करें गणित शिक्षाशास्त्र में, जी आपका जो तीसरा यूनिट है प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स है, इसमें बात करें गणित की भाषा। इसमें जो भी पिछले वर्षों में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी के सभी क्वेश्चन मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं और जो भी इस टॉपिक पर जो क्वेश्चन बन सकते हैं सभी के सभी क्वेश्चन इस टॉपिक पर मैंने कवर किए हैं। इसका एक ही वीडियो बनेगा गणित की भाषा का, तो इसमें सभी थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन इसमें सभी की जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जो भी अभी तक पूछे गए हैं वो सब इसमें मैंने इसे इंक्लूड किए हैं। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो में सिर्फ अंत तक बने रहिए और देखिए किस प्रकार से आपको हल करना है क्वेश्चन और किस प्रकार से पूछे जाते हैं। ठीक है, देख लेते हैं क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, कक्षा कक्ष में गणितीय भाषा में निपुणता को निम्नलिखित क्रम में समस्याओं को प्रदर्शित करने के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। यानी कि जो गणित की कक्षा होती है उस कक्षा कक्ष में गणित के लिए निपुणता बढ़ाना है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, यदि कोई सी समस्या है तो उसको किस प्रकार से सबसे पहले प्रदर्शित करना चाहिए। इसके लिए आप इसके चारों ऑप्शन देख देख सकते हैं। पहले मैं इसके आपके चारों ऑप्शन एक साथ दिखा देता हूं आपको, ताकि आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकें, क्योंकि जो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने बहुत जानबूझ करके इस क्वेश्चन को दिया हुआ है। ठीक है, तो इस चारों ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ क्या, रोजमर्रा की भाषा, इसके बाद में गणितीकरण की स्थिति की भाषा, या फिर गणितीय समस्या समाधान की भाषा, और इसके बाद में प्रतीक भाषा, या फिर सबसे पहले प्रतीक भाषा। तो पहले मैं इसको इतना कहानी नहीं वास्ता, सबसे पहले आपको बता दूं, सबसे पहले आप रोजमर्रा रोजमर्रा की जो भाषा होगी, डेली दैनिक उपयोग की भाषा होगी, उसको चुनेंगे। ठीक है, तो इसके माध्यम से आप दूसरा ऑप्शन इसको अलग कर दीजिए, इस साथ ही साथ में चौथा ऑप्शन इसका अलग कर दीजिए। ठीक है, अब रोजमर्रा की भाषा हो गई, रोजमर्रा की भाषा इसमें भी इसमें भी है। इसके बाद में गणितीकरण की स्थिति, गणितीकरण स्थिति भाषा, या फिर गणितीकरण समस्या समाधान की भाषा। तो सबसे पहले गणितीकरण स्थिति भाषा आएगा, ठीक है, उसके बाद में आएगा गणितीकरण समस्या समाधान की भाषा। तो इसमें क्या हो जाएगा, फिर इसका जो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सब, सब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पहला ऑप्शन जो है सही, रोजमर्रा की भाषा होगी पहले, इसके बाद गणितीकरण स्थिति भाषा होगी, गणितीय समस्या समाधान की भाषा होगी, इसके बाद में प्रतीक भाषा। सबसे लास्ट में जो होगी वो होगी प्रतीक भाषा, जो भी गणित की उसमें होती है, गणित विषय में पढ़ाई जाती है। तो सबसे लास्ट में क्या होगी, प्रतीक भाषा होगी। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गणित में प्रक्रमण संबंधी प्रवाह प्रवाह पूर्णता का अर्थ है नियमों, सूत्रों और कलन विधियों, कलन गणित का ज्ञान होना और परिशुद्धता, लचीलेपन और निपुणता के साथ उसका क्रियान्वयन करना। गणित में लचीलापन खालिस्तान की ओर संकेत करता है। गणित में लचीलापन किसकी ओर संकेत कर रहा है, ये देखिए इसका। तो इसका क्या है, गणित प्रक्रम से विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान करने की योग्यता, या फिर समान निपुणता के साथ अंकगणित और ज्यामिति की समस्याओं का समाधान करने की योग्यता, एक से अधिक उपागमों का प्रयोग करते हुए एक खास प्रकार की समस्या का समाधान करने की योग्यता, या फिर परिशुद्धता के साथ समस्याओं को समाधान करने और सभी चरणों को लिखने की योग्यता।
तो इसका सही जवाब है तीसरा, एक से अधिक एक से अधिक उपागमों का प्रयोग करते हुए खास प्रकार की समस्या का समाधान करने की योग्यता। यानी कि एक समस्या एक है, ठीक है, लेकिन उसमें एक से अधिक उपागम मतलब एक से अधिक तरीके से उसको हल करने का, उसको समाधान करने की योग्यता, यही तो इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। तो लचीलेपन का मतलब यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या की समझ का महत्वपूर्ण पहलू नहीं है? संख्या की समझ का महत्वपूर्ण पहलू नहीं है, पंक्तिबद्धता, गणना, अंक अंक सिखाना या फिर संरचना। तो इसमें क्या न, क्या नहीं, संरक्षण दिया गया, क्या संरक्षण? इसका सही जवाब है चौथा। कौन संख्या की समझ का जो महत्वपूर्ण पहलू नहीं है वो क्या है? संरक्षण। संरक्षण जो है महत्वपूर्ण पहलू नहीं है संख्या पद्धति या फिर संख्या समझने का, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाए चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हो, गणित के बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति खाली स्थान आवश्यकता है। गणित के बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति खाली स्थान आवश्यकता है। गणना में प्रवीणता की, अमूर्त चिंतन और तर्कसंगत विवेचन द्वारा समस्याओं को बना बनाने को और उन्हें सूत्रबद्ध करने की, सूत्र याद करने की या फिर हल को याद करने की। तो याद तो कराना ही नहीं आपको, किसी भी तरह से याद नहीं कराना और ना ही आपको प्रवीणता लाना। तो मैंने सिर्फ आपको इसके पहले वाले जो वीडियो बताए हैं उनमें यही बताया कि जो चीज़ आपको नहीं करनी पॉजिटिव में वो आप काट दोगे तो आपको आंसर अपने आप मिल जाए। तो आपको किसी भी उसमें प्रवीणता नहीं लानी, ना ही आपको याद कराना है, याद नहीं कराना, ठीक है। तो आपका दूसरा ऑप्शन इसमें बच जाता है, अमूर्त चिंतन और तर्कसंगत विवेचना द्वारा समस्याओं को बनाने और उन्हें सूत्रबद्ध करने की, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ganit ki prakrati एवं संरचना में निम्नलिखित में से विशेष निम्नलिखित निम्नलिखित विशेषता नहीं है। गणित की जो प्रकृति होती है, जो संरचना होती है, उसकी विशेषता नहीं है। क्या पूछा है? नहीं है, ठीक है। गणित की विषय वस्तु में समाज समाज सामंजस्यता या फिर गणित की सभी शाखाओं का मूल आधार समुच्चय सिद्धांत भाषा, गणित की भाषा सांकेतिक या फिर गणित के निष्कर्ष निश्चित एवं तर्कसंगत। तो क्या नहीं है गणित की प्रकृति और संरचना, क्या नहीं है? दूसरा, गणित की प्रकृति ऐसा नहीं है कि सिर्फ समुच्चय सिद्धांत पर आधारित हो। क्या है? समुच्चय सिद्धांत पर आध, मूल आधार, मूल आधार क्या बता रहा है? समुच्चय सिद्धांत, ऐसा नहीं है। गणित की जो भाषा है वो समान सामंजस्यता है, समान समाज सामंजस्य मतलब समाज में जैसी उपयोग आवश्यकता होती है उसके हिसाब से सांकेतिक भाषा भी होती है गणित की, और उसके जो निश्चित निष्कर्ष निकलते हैं वो तर्कसंगत भी होते हैं। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ये नहीं पूछा था उसमें तो नहीं का, इसलिए दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गणित विषय में होने वाली प्रक्रिया, संक्रियाएं, गणनाएं एवं सिद्धांतों का अध्ययन यथार्थ में किस प्रकार की प्रक्रियाएं हैं? मानसिक प्रक्रिया, मौखिक क्रिया, लिखित या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो भी प्रक्रिया होती है, संक्रिया हो रही, गणना हो रही है या फिर जो भी सिद्धांतों के यथार्थ किस प्रकार से प्रक्रिया होती है? तो उसका सही जवाब क्या है? मानसिक प्रकार की प्रक्रिया कहलाएगी। किस प्रकार की? मानसिक प्रकार की। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हो, गणित शिक्षण में कौशलात्मक उद्देश्य के विशिष्टीकरण का उदाहरण है। कौशलात्मक उद्देश्य के विशिष्टीकरण का उदाहरण क्या है? गणना करना, निष्कर्ष निकाल, निष्कर्ष विकाल निकालना लिखा है यहाँ पर, क्या है? निकालना होना चाहिए, ठीक है। गणितीय आकृतियाँ बनाना या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो? गणितीय आकृतियाँ बनाना। ये क्या है? कौशलात्मक उद्देश्य का विशिष्टीकरण का उदाहरण क्या है? आकृतियाँ बनाना, गणितीय आकृति बनाना, ठीक है। तीसरा इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गणित की भाषा का अंग है। गणित की भाषा का अंग है सूत्र, संख्या, संख्या, संख्यांक चर, संकेत या फिर उपरोक्त सभी। तो ये सभी के सभी क्या है? गणित की भाषा के अंग है। सूत्र भी गणित की भाषा में होता है, संख्या होती है, संख्यांक चर भी होते हैं, संकेत भी होते हैं, सभी हो जाएगा। गणितीय भाषा का स्वरूप है। गणितीय भाषा का स्वरूप कैसा है? जोड़ना, घटाना, गुणा या फिर यह सभी। तो जोड़, घटाना, गुणा, भाग सभी होते हैं इसमें, तो ये सभी इसका चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही हो जाएगा। इसका भी चौथा क्या है? सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गणित शिक्षण में गणितीय भाषा संबंधी समझ के विकास हेतु आवश्यक है। क्या आवश्यक है? गणित की क्रियाओं को क्रमबद्ध रूप से सजाना, विभिन्न दशाओं में गणितीय समस्याओं को समझना, प्रत्ययों को संकेतों में प्रकट करने को समझना या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ये जो है इसका जो सही जवाब होगा, इसका सही जवाब होगा चौथा, उपरोक्त सभी। क्रमबद्ध रूप से समझना भी जरूरी है, विभिन्न दशाओं में गणितीय समस्याओं को समझना जरूरी है, संकेतों को प्रकट करना समझना जरूरी है, और ये तो क्या हो जाएगा इसके सभी के सभी आंसर क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित शिक्षण में गणित की भाषा मुख्य गुण है। गणित की भाषा का मुख्य गुण है क्या है? गणित शिक्षण में गणित की भाषा का मुख्य गुण क्या है? शुद्धता, यथार्थता, सक्षमता या फिर यह सभी। तो इसका सही जवाब कौन सा है? चौथा, यह सभी। गणित की जो भाषा होती है इसके मुख्य गुण है यथार्थता, शुद्धता और सक्षमता। शुद्धता ऐसा है कि कहीं चाहे आप किसी विधि से आंसर करो उसका एक ही आएगा आंसर, उसका जो भी उसका सही जवाब होगा, ठीक है। यथार्थता भी यही है, सब सक्षमता भी है कि सब सक्षम होते हैं इसको सीखने के लिए। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा दो के नए योग मतलब जोड़ के निम्नलिखित शाब्दिक प्रश्न को विद्यार्थियों को हल करने के हेतु दिया। एक टोकरी में पांच सेब हैं एवं उसमें सात सेब और डाल दिए गए, अब टोकरी में कितने सेब हैं? इस प्रश्न का इस प्रकार का शाब्दिक प्रश्न निम्नलिखित में से किस मॉडल या फिर श्रेणी से संबंधित है? संवर्धन से, पृथक्करण से, योग की पुनरावृत्ति से या फिर समुच्चयन से। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा चौथा। ये किस प्रकार से संबंधित है? समुच्चयन। आपने समुच्चय पढ़ा होगा, बिल्कुल पढ़ा होगा समुच्चय के बारे में, तो समुच्चयन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित संरचना उल्लेख करता है। गणित गणितीय संरचना उल्लेख करता है, किस प्रकार का उल्लेख करता है? गणितीय विचारों की समाहित और संगठित करने की क्षमता, समस्या को सुलझाने की क्षमता, की क्षमता, गणित प्रश्नोत्तर में भाग लेने का कौशल, या फिर गणित के कक्षा कक्ष में बोलने की क्षमता। तो इसका सही जवाब क्या होगा? जो करता है इसका क्या करता है, जो गणितीय संरचना उल्लेख करता है, किस चीज़ का उल्लेख करता है, वो है पहला, गणितीय विचार को समाहित और संगठित करने की क्षमता। जो भी विचार होते हैं गणितीय उनको समाहित करने की और संगठित करने की क्षमता का उल्लेख करता है गणितीय संरचना। ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा कौन सा, पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के प्रतिचित्रण का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? क्या है? सत्य नहीं है। प्रतिचित्रण यदि पढ़ाना है तो उसके लिए सत्य नहीं है। प्रतिचित्रण अनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहित करता है, प्रतिचित्रण गणितीय पाठ्यक्रम का भाग नहीं है, या फिर प्रतिचित्रण का गणित गणित के कई विषयों से समाकलन किया जा सकता है, प्रतिचित्रण स्थानिक चिंतन को बढ़ावा देता है देता है। ठीक है, तो इसमें क्या पूछा है, प्रतिचित्रण प्रतिचित्रण का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। ठीक है, तो सत्य नहीं है दूसरा क्या बोल रहा है, प्रतिचित्रण गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है, उसका भाग होता है, तो ये नहीं जो लगा है ये सही नहीं होना चाहिए था। ठीक है, तो इसका दूसरा जवाब सही हो जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं इसमें एक और जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, प्रतिचित्रण जो है स्थानिक चिंतन को बढ़ावा दिखा है। बाल विकास में यदि देखेंगे आप शिक्षा शास्त्र में तो उसमें आपको मिलेगा कि जो प्रतिचित्रण है वो किस चीज़ के विकास में है, तो स्थानिक चिंतन को बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आकृतियों के निम्नलिखित पहलुओं में से किसका प्राथमिक स्तर से कोई संबंध नहीं, प्राथमिक स्तर से कोई संबंध नहीं, कोण का, सममिति का, या फिर चौपड़ का, या फिर प्रतिरूप का। बहुत जल्द आपको सममिति का वीडियो भी मिल जाएगा। ठीक है, सममिति के ऊपर एक क्वेश्चन अभी भी आपका जो एम पी टेट दिया हुआ उसमें सिलेबस दिया हुआ है, तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो प्राथमिक स्तर पर जो नहीं है वो आपने नहीं देखा होगा, चौपड़ देखा होगा, सममिति देखा होगा, प्रतिरूप देखा होगा, लेकिन कोण प्राथमिक स्तर पर नहीं पढ़ाया जाता है, इसके बारे में नहीं कोई सभी टॉपिक नहीं है। मैं पहली से लेकर के दसवीं तक की पूरी की पूरी मैथ्स बुक कंप्लीट कर चुका हूँ। बहुत जल्द आप लोग को भी एक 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 करके आपको मिलेगी। ठीक है, तो उसका थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, पहले इसका पेडागोजी हो जाए, इसके बाद में एम पी टेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो क्लास चल रही थी वो कंटिन्यू होगी, फिर बाद में आपकी सब्जेक्ट एक एक क्लास वाइज आपकी मैथ होगी। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, कौन हो जाएगा। कोई छात्र पाँच हज़ार पचास को पाँच पाँच सौ पचास लिखता है, इसका अर्थ है कि स्थानीय मान की अवधारणा स्पष्ट नहीं है, संख्याओं का ज्ञान नहीं है, गणित का ज्ञान नहीं है, जोड़ का ज्ञान नहीं है। तो इसका सही जवाब क्या है, पहला है। पहला होता है स्थानीय मान की अवधारणा स्पष्ट नहीं है, इसलिए वो इस प्रकार से लिखता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, बच्चों में गणित की भाषा का विकास करने के लिए गणित शिक्षक में निम्न में से क्या गुण होना चाहिए। यदि आप गणित के शिक्षक हैं या गणित की कक्षाएं पढ़ा रहे हैं तो कौन सा गुण होना चाहिए। गणित उपकरणों का प्रयोग करने की क्षमता होनी चाहिए, गणित कक्षा संचालन की योग्यता होनी चाहिए, विभिन्न शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए, या फिर उपरोक्त सभी। तो ये सभी के सभी गुण होना चाहिए गणित शिक्षक के पास में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गणित की भाषा एवं प्रकृति अन्य विषय विषयों की अपेक्षा है कैसी? अधिक कमजोर है, अधिक लचीली है, अधिक सुदृढ़ है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या है? अधिक सुदृढ़ है। गणित की जो प्रकृति है, जो भी विशेषता है, वो अधिक सुदृढ़ है अन्य विषयों की अपेक्षा, क्योंकि सभी विषयों में इसका उपयोग किया जाता है। गणित की भाषा का महत्व है शारीरिक कौशल के विकास में, संप्रेषण कौशल के विकास में, कार्यात्मक कौशल के विकास में, या फिर एक और तीन दोनों में। तो इसका सही जवाब क्या है? चौथा, एक और तीन दोनों में। शारीरिक कौशल के विकास में भी इसका महत्व है और तर्क कौशल के विकास में भी इसका महत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गणित की भाषा भाषा में निम्न में से किसको सम्मिलित नहीं किया गया? क्या किसको सम्मिलित नहीं किया गया? याद रखिए कि किस गणित की भाषा में किसको सम्मिलित नहीं किया गया? गणितीय सिद्धांतों को, गणितीय संकेतों को, गणितीय पदों को, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? चौथा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये तीनों के तीनों जो हैं इनको सम्मिलित किया, सिद्धांत भी होते हैं, संकेत भी होते हैं, पद भी होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या था? चौथा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न निम्न में से निम्न में से विकल्प में गणित की भाषा झलक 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 है, गणित की भाषा की झलक है, मतलब इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें गणित की भाषा झलक रही है? राम और सीता जा रहे हैं, श्याम हापुड़ जा रहा है, यात्रा के दौरान मीरा ने दस किलोमीटर की दूरी पैदल तय की, श्याम और मोहन दोनों भाई हैं। तो इसमें मुख्य रूप स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि दस किलोमीटर की दूरी तय की है किसने? राम और श्याम ने। जो यात्रा के दौरान मीरा ने दस किलोमीटर की दूरी तय की, तो दस जो क्या है अंक है, ठीक है, इस एक ही एकमात्र ऑप्शन है इसमें दिख रहा है आपको, इसका सही जवाब तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस से, गणित में प्रश्नों को हल करते समय आंकड़ों की शुद्धता बनाए रखने के लिए हल को लिखा जाता है, किसी भी तरीके से लिखा जाता है, या फिर विशेष विधि के अनुसार विभिन्न चरणों में लिखा जाता है, ज्ञान तरीके से लिखा जाता है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या होगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताइएगा कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। वैसे तो बहुत आसान आसान है इसका जवाब आपको देने के लिए, लेकिन फिर भी आपको कमेंट जो ऑप्शन के रूप में आपको होमवर्क के रूप में देता हूँ कि इसका सही जवाब क्या होगा इसके प्रश्न का। इसी प्रकार से और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ में एक साइड में बेल आइकन होगा तो उसको प्रेस कर लें ताकि जैसे वीडियो डलेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।